हे गाइस, देखो इस वीडियो में मैं आपको जल्दी जल्दी और जानकारी देने की कोशिश करूंगा सारे स्टॉक्स के बारे में, और सारे स्टॉक्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि क्या करना है क्या नहीं करना चाहिए यहाँ पर। तो स्टार्ट करते हैं Repco Home Finance लिमिटेड से। अब बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं मेरे से, बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि सर अच्छा प्रॉफिट में हूँ, क्या करूँ, क्या करूँ, प्रॉफिट बुक करके निकल जाऊँ, क्या करूँ। तो देखो एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, नहीं नहीं नहीं, प्रॉफिट नहीं बुक करना है, प्रॉफिट नहीं बुक करना है। मानता हूँ कि अच्छा खासा रिटर्न दे दिया है बहुत कुछ ही दिनों में, लेकिन प्रॉफिट नहीं बुक करना है। अभी भी आपको होल्ड करना है, अभी भी आपको होल्ड करना है। ये स्टॉक और प्रॉफिट निकाल के देगा, और प्रॉफिट निकाल के देगा। देखो यही चीज़ होती है कि कुछ लोग केवल हवे में खरीद लेते हैं, उनको पता नहीं होता, बस ऐसे वैसे देख के खरीद लिए। तो यही फ़ायदा होता है नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो लेने का, कहाँ कब क्या खरीदना है क्या बेचना है करके, और कुछ नहीं, समझ रहे हो ना। ऐसा कुछ नहीं होता कि मैं आपको ऐसा स्टॉक बताऊंगा जो इस दुनिया में है ही नहीं है, सब कुछ वही रहता है, लेकिन आपको एक प्रॉपर वे बताया जाता है, एक माइंड मैप बना के बताया जाता है आपको, बस कि ये रास्ता और यही सही रास्ता है, ये चीज़ होती है। देखो रिस्क दो टाइप के होते हैं, एक कैलकुलेटेड रिस्क होता है जो पूरी दुनिया लेती है, हालांकि दूध पीता बच्चा भी लेता है ये रिस्क, लेकिन मैं आपको बता दूं जो कैलकुलेटेड रिस्क नहीं होता, गेसिंग रिस्क होता है। गेसिंग, गेस का मतलब हाँ तुक्का मार दिया मैंने, तो ये रिस्क में मैं आपको बता दूंगा कि मतलब सब कुछ डूब जाता है, और ज़्यादातर लोग गेसिंग रिस्क लेने की कोशिश करते हैं, हाँ प्रॉफिट हो गया बेच दूँ, नहीं ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो इसको अभी होल्ड ही करना है, अभी और प्रॉफिट देगा। दूसरा ITD Cementation, इसमें क्या प्रॉफिट करना, इसमें क्या प्रॉफिट बुक करना, ये तो अभी चला भी नहीं है, सही से चला भी नहीं है, अभी तो चलना शुरू कर रहा है, ठीक है, ये तो अभी तक चला भी नहीं है, चल ही रहा है धीरे धीरे, तो इसमें कुछ करना ही है ही नहीं, बस होल्ड ही करना है। और हाँ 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 एक मिनट एक मिनट एक मिनट, और Repco Home Finance में और कुछ मैंने आपको बताना भूल गया। देखिए मानता हूँ कि Repco Home Finance में कल के डेट में हो सकता है कि पाँच परसेंट दस परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिल जाए, लेकिन डरिएगा मत, डरिएगा मत, क्योंकि देखो ज़रूरी नहीं है कि कोई भी स्टॉक स्टार्टिंग से मतलब पूरा स्ट्रेट जाता हुआ नजर आए, कभी-कभी ऊपर नीचे भी हो जाता है भाई, हो जाता है। तो अगर नीचे आए तो डरिएगा मत, एक कदम पीछे ले रहा है, इसका मतलब ये है कि दो कदम आगे जाने वाला है, ठीक है। कल के डेट में अगर स-, लग जाएगा सर्किट, लोअर सर्किट या थोड़ा गिर जाएगा तो लोग डर जाएंगे, नहीं नहीं नहीं, थोड़ा कॉन्फिडेंस रखिए, यही होता है। सही तरीके से रिसर्च जो करता है उसको कभी प्रॉफिट नहीं होता, सॉरी उसको कभी लॉस नहीं होता। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा डरिएगा मत, थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी होना चाहिए, अप एंड डाउन भी होना चाहिए। Steel authority of India, steel sector का सबसे छोटा कंपनी, पहले आता है जे एस डब्ल्यू स्टील, फिर आता है जिन, अ, टाटा स्टील, फिर उसके बाद आता है ये छोटी सी कंपनी गवर्नमेंट की। अब इस कंपनी को एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है, सरकार के तरफ से ऑर्डर मिला है।
तो गवर्नमेंट अगर कोई भी प्रोजेक्ट अनाउंस करती है या कुछ भी अनाउंस करती है ना, तो कुछ ऑर्डर देना होता है ना, तो वो सेल को ही देती है, क्योंकि सेल उनकी अपनी मतलब सबसे ज़्यादा क्लोज सब कुछ करवा लेती है उसी कंपनी से, सरकारी कंपनी। तो देखिए क्या है कि यहाँ पर आपको पता ही होगा कि Vande Bharat, metro train, bullet train सब आ रहे हैं। मेट्रो ट्रेन होता है पता नहीं, बुलेट ट्रेन, बुलेट ट्रेन और फोर हंड्रेड क्या बोलते हैं, वंदे भारत, फोर हंड्रेड वंदे भारत पिछले बजट में अनाउंस किया गया था कि फोर हंड्रेड वंदे भारत जो है आएगा। और आपको पता भी है कि सरकार ने अपने कमिटमेंट में बहुत ज़्यादा ताकत लगा दी है। जो फोर हंड्रेड वंदे भारत के लिए बोला गया है, इसके जो व्हील होते हैं ना, व्हील, ये मंग, ये मंगाया जा रहा था यूक्रेन से, लेकिन यूक्रेन शायद आधा ही काम कर पाया, पूरा नहीं कर पाया। तो वो भी हमारे इंडिया से गए थे हवाई जहाज़ से लाने के लिए, उस व्हील को हवाई जहाज़ से लाने के लिए गए थे। क्यों? क्योंकि भाई आ, मतलब क्या बोलते हैं कि रास्ता था ही नहीं। अब बोलें कैसे, आ, रशिया और यूक्रेन में जो युद्ध हो रहा था, जो वार हो रहा था, तो रास्ता था ही नहीं, तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। सरकार चाहती तो रुक सकती थी ना, लेकिन नहीं रुकी। सरकार ने कमिटमेंट कर रखा है और कमिटमेंट हमारे देश के लिए है, समझ रहे हो। तो फिर भारत सरकार ने ये ऑर्डर चाइना को दिया, चाइना को दिया। हालांकि चाइना हमसे ज़्यादा पैसा चार्ज करा, लेकिन क्या करें, मजबूरी है, देना पड़ता है। तो अब यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे रेल पटरी बनाने के लिए नए वे बना रहे हैं, बुलेट ट्रेन के लिए तो नया रास्ता ही बना रहे हैं। नए रास्ते के लिए उनकी जो पटरी होगी, उनका जो ट्रैक होगा, वो पूरी तरीके से अलग ही होगा। और उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, और भी जो ट्रेन आ रहे हैं वंदे भारत के लिए, वो वंदे भारत मतलब सौ दो सौ के स्पीड में चलेगी, तो ये जो नॉर्मल पटरी होता है ये उखड़ जाएगा, तो उसके लिए भी मतलब ये बनाया जाएगा और ये, ये कंपनी बनाएगी, ये कंपनी। तो और भी खबर आई है जो डिटेल में वीडियो बनाने पे ही पता चलेगा। जोमेटो, जोमेटो देखो मैं आपको बोलूँगा कि आप टेंशन मत लीजिए। देखिए ये स्टॉक चालीस रुपये से, देखो मैं, मेरी ना एक पता नहीं, मेरा एक रूल है या मैंने कहीं से सीखा है कि जो इंसान आपको धोखा देता है और वो कितना भी आपका दिल जीतने की कोशिश कर ले, लेकिन नहीं जाता है, क्योंकि भाई इज्जत बनाने में बीस साल लग जाते हैं और इज्जत गंवाने में बीस मिनट भी नहीं लगता। हम्म, आप कि, किसी कि, एक दिन किसी से अच्छा बिहेव करके देखो, अच्छा बिहेव करके देखो, वो नहीं बोलेगा कि अच्छा इंसान है, वो बोलेगा कल तक तो ऐसा था, कल तक तो ऐसा था, कल तक तो वैसा था, बोलेगा ही बोलेगा। तो ये चीज़ें होती है। तो इसीलिए मैं आपको बता दूं कि मेरा एक रूल है, ये सिक्सटी रुपीज़ का स्टॉक अगर सिक्स हंड्रेड रुपीज़ भी चला जाए ना, तो मैं नहीं खरीदूंगा, नहीं खरीदूंगा, और ना किसी भी इंसान को मेरे ज़बान से गलती से भी निकलेगी कि आप खरीदो करके। गलती हो जाती ना कि हाँ गलती हो गई भाई, लेकिन वो गलती भी नहीं कर पाऊंगा मैं। अगर इस सा छः रुपये सिक्सटी रुपीज़ का स्टॉक सिक्स हंड्रेड भी चले जाए तो वहाँ पर भी मैं यही बोलता हुआ नजर आऊँगा, दूर रहो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, इतना ही मैं आपको बोलूँगा और कुछ नहीं।
क्योंकि पिछले पाँच दिनों में देख लीजिए, पिछले एक महीने में स्टॉक ने अच्छा रिकवरी दिखाया था, सिक्सटी परसेंट का रिकवरी दिखाया था। कोई मतलब नहीं है, ये सब झोल झाल है, मोह माया है और कुछ नहीं, दूर रहो, बस इतना ही मैं आपको बोलूँगा। ये मेरा ओपिनियन है, मुझे ऐसा लगता है और मैं, मैं ऐसा करने वाला हूँ, इस वजह से मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप भी दूर रहो, आप भी ऐसा करो, ऐसा कुछ नहीं है। एल आई सी मैं आपको बोलूँगा बहुत बड़ी कंपनी है, तो हर साल आप सोच लो कि आपको दस परसेंट का रिटर्न मिलता हुआ नजर आएगा। हर साल आप दस परसेंट से लेकर बीस परसेंट का वो प्रॉफिट उम्मीद कर सकते हो एल आई सी से, और कुछ नहीं, बस। तो और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लग सकता है, वो भी इंटरडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो। और फिर भी कुछ भी करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर कंसल्ट कर लीजिएगा। स्टॉक मार्केट है, आपकी पूरी ज़िंदगी बना सकती है और आपकी पूरी ज़िंदगी डुबा भी सकती है, तो एक एक डिसीजन सोच समझ कर और फूक फूक कर लीजिएगा।